कि ये जो शिला है, ये देखिए, अब इसको यहाँ से ये जो सपोर्ट दिए हुए हैं दोस्तों, यहाँ पे इसको ये ऐसे उठा के इसके नीचे ये जो सपोर्ट लगाया है, इतनी ऊंचाई पर ना तो कोई क्रेन आ सकती है, ना कोई कुछ दूसरा जो मशीन है वो आ सकता है। तो ये भीम का ही कारनामा है। यहाँ पे कुंती पुत्र भीम जो थे उन्होंने यहीं पर बनाया और एक पाँव भी बना हुआ है उनके, ये देखिए। नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो यात्रा के अंदर हम आज आपको शेयर कराएंगे जहां पे 5000 से भी ज़्यादा पुरानी एक कथा यहां से जुड़ी हुई है, जहां पे मतलब पुराने समय में यहां पे पांडव रहते थे। और मैं आपको इस वीडियो यात्रा के अंदर वो सारे नज़ारे दिखाऊंगा जहां पे मतलब पांडव रहते थे। और मेरा तो दिमाग ही ख़राब हो गया था देखने से, इतनी बड़ी बड़ी शिलाओं को उठा के उनके नीचे सपोर्ट दिया गया है दोस्तों। वो किस प्रकार का नज़ारा है वहाँ से आप देखोगे तो आप दंग रह जाओगे। और यहाँ पर हमारे पीछे जो ये कुंड बना हुआ है, इसके नीचे जो सुरंग के अंदर नीचे यहाँ पे बना हुआ है एक गाय का मुख बना हुआ है, जो यहाँ से खाली होने के ये कुंड खाली होने पर यहाँ से पता चलता है कि उसके गाय के मुख में से चौबीसों घंटे पानी चलता है। जब इसकी सफाई करते हैं, इसको खाली करते हैं, तो जो वो गाय का मुख वहाँ नीचे बना हुआ है, जब इसके अंदर क्या है कि चौबीसों घंटे या गाय के मुख में से पानी निकलता है। और ये जो स्थान है, जब पांडवों को वनवास हुआ था तो यहाँ पे उन्होंने मतलब क्या किया था, तपस्या की थी। और उनको मतलब कहा गया था कि सोमवंती अमावस आएगी तब आपका वनवास पूरा होगा, लेकिन वो बारह साल के अंदर ही सोमवंती अमावस नहीं आई थी। तो यहाँ पे उन्होंने श्राप दिया था कि अभी सोमवंती अमावस नहीं आई है, बारह महीनों के अंदर एक सोमवंती अमावस जरूर आएगी। यानी कहने का मतलब बारह साल में बारह सोमवंती अमावस आती है, अब वो आती है, तब पहले नहीं आती थी। तो वो पांडवों के शराब के कारण अब वो सोमवंती अमावस बारह साल में बारह बार आती है। और यहाँ पे ये जो कुंड बना हुआ है ये भी पौराणिक है, मतलब उस टाइम का ही है। और अब हम आपको लेके चलेंगे वहाँ पे जहाँ पांडव रह रहते थे और अलग ही भाषा के अंदर वहाँ पे कुछ लिपि लिखी हुई है जो हम नहीं पढ़ सकते, पुरानी भाषा है। तो इसकी आपको मैं अभी आज आपको यात्रा करवाने, वहाँ पे भी आप अगर देख पा रहे हो तो वो भी वहाँ पे कुछ लिपि लिखी हुई है, आपको दिखाएंगे, थोड़ा सा जूम करके आप दिखाइए। तो यहाँ पे ये जो लिपि लिखी हुई ये भी पौराणिक है, ये अभी हमारे समझ में नहीं आती है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ जहाँ पे कुंती पुत्र तपस्या करते थे। पहले यहाँ का एक स्थानीय व्यक्ति थे, यहाँ के स्थानीय व्यक्ति राजू जी नाम से, पहले हमने यहाँ पे विजिट किया, मैंने पूरा यहाँ से देखा तो मेरा तो पूरा दिमाग ही ख़राब हो गया था दोस्तों कि यहाँ पे इतनी बड़ी बड़ी शिलाओं को ऊपर करके नीचे कैसे तो सपोर्ट लगाया है। इतनी ऊंचाई पर ना तो आज की तारीख में भी मशीन नहीं आ सकती। अगर हाइड्रो या क्रेन में लेके आऊँ तो यहाँ, यहाँ पे वो नहीं पहुँच पाएगी, मुझे ये लगता है। तो अभी देखिए कि मैं यहाँ से अब चढ़ने जाऊँगा तो यहाँ पे मेरे को पैदल चढ़ने में भी काफ़ी सारी कठिनाई आएगी। और यहाँ पे ये इतनी बड़ी बड़ी शिलाओं को अब मैं आपको लेके चलता हूँ, चलिए आप देख के ही बता देना। यहाँ से दोस्तों यहाँ पे पांडव तपस्या करते थे और ये वही गुफा है जहाँ पे मतलब पांडु रहते थे और यहाँ पे खाना पीना उनका सब यहीं रहता था। ये पूरा एक तरह का जंगल हुआ करता था पहले। आइए आपको शेयर कराते हैं। ये वो गुफा है, काफ़ी ऊंचाई पर है, सांस फूल गई है मेरी तो। अब यहाँ पे मैं आपको पूरा पूरा इसका दृश्य दिखाता हूँ। अब यहाँ पे ये देखिए दोस्तों कि ये इतनी बड़ी बड़ी शिलाएं हैं। यहाँ पे ये गुफा है, पहले आपको गुफा दिखा देता हूँ मैं। ये गुफा है, ये देखिए, इसके अंदर इसके अंदर यहाँ पे कुंती पुत्र रहते थे और यहाँ पे वो तपस्या करते थे। ये पूरा उन्हीं के टाइम का बना हुआ है। अब आप यहाँ पे ये देख सकते हो कि यहाँ पे ये इतनी बड़ी जो शिला है, ये वाली इतनी बड़ी जो शिला है, ये देखिए सपोर्ट दिया हुआ है। अब ये भीम के अलावा कौन कर सकता है, है ना, ये कारनामा। ये जो शिला है इसको ऊपर करके, इसको ऊपर उठाया होगा, इसको ऐसे ऊपर उठा के और इसके नीचे ये सपोर्ट लगाया है, कुछ पत्थर नीचे भी सपोर्ट दिए हुए हैं। और अब मैं इसको थोड़ा सा आपको दूर से दिखाता हूँ कि ये जो शिला है, ये देखिए। अब इसको यहाँ से ये जो सपोर्ट दिए हुए हैं दोस्तों, यहाँ पे इसको ये ऐसे उठा के इसके नीचे ये जो सपोर्ट लगाया है, इतनी ऊंचाई पर ना तो कोई क्रेन आ सकती है, ना कोई कुछ दूसरा जो मशीन है वो आ सकता है। तो ये भीम का ही कारनामा है। यहाँ पे कुंती पुत्र भीम जो थे उन्होंने यहीं पर बनाया और एक पाँव भी बना हुआ है उनके। ये देखिए यहाँ पे ये पूरा उन्हीं के टाइम का ये कुछ हवन कुंड वगैरह टाइप कुछ बने हुए होंगे अंदर, काफ़ी सारे बने हुए हैं ये इस प्रकार से। और ये गुफा वही है जहाँ पे पांडव रहते थे। और अब मैं पांडवों की आपको आगे साल बताऊंगा जहाँ पे वो साल के अंदर वो रहते थे वगैरह। गाइज अब हम चलते हैं जहाँ पे कुंती पुत्र रहते थे, अपना जो सोना है करना है जो भी है वो वहाँ करते थे। जो पहले हमने जगह देखी वहाँ पे वो तपस्या करते थे, वो तपस्या वाला स्थान था। और अब हम ऊपर वहाँ जाएंगे जहाँ पे वो रहते थे और उनका शयन कक्ष वगैरह वो वहाँ पे बनाया था। ये स्थान 5000 साल से भी अधिक पुराना है। तो इसका मतलब आप देख सकते हो दोस्तों, वहाँ उस टाइम के ज़माने के ये जो गुफाएं वगैरह है ये बनी हुई है। और अब यहाँ पे भी देखो इतनी बड़ी बड़ी शिलाएं हैं, अभी आगे आपको मैं बताऊंगा।
इतनी बड़ी बड़ी जो शिलाएं हैं उनके भी सपोर्ट दिया हुआ है यहाँ पे, ये पॉसिबल ही नहीं है, चढ़ने में भी दिक्कत हो रही है। और यहाँ पे ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये गुफा बनी हुई है और यहाँ पे ये जो इतनी बड़ी बड़ी शिलाएं आपको दिख रही होगी, ये कौन कर सकता है? यहाँ पे मशीनों का तो काम था ही नहीं उस टाइम, और आज भी यहाँ पे मुझे नहीं लगता मशीन कोई पहुँच पाएगी। ये इतनी बड़ी बड़ी शिलाओं के ये दे रखे हैं सपोर्ट। आइए आगे आपको मैं पूरा पूरा यहाँ पे आपको दिखाता हूँ जहाँ पे पांडव रहते थे। ये सब आशियाना बना हुआ है, ये गुफा है, ये बड़ी बड़ी शिलाओं की गुफा है। ये यहाँ पे एक अलग ही भाषा के अंदर कुछ लिपि लिखी हुई है यहाँ पे। ये पूरी पूरी गुफा है दोस्तों, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा इसके अंदर जाता हूँ। ये गुफा है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये यहाँ पे देखिए कुछ देवताओं के वगैरह फोटो यहाँ पे बनाए हुए हैं। देखो शिव जी के हैं, गणेश जी के हैं वगैरह, कुछ अलग अलग पुराने टाइम के ये मूर्तियाँ यहाँ पे उकेरी गई है यहाँ पे। और ये पूरा ये उनका शयन कक्ष हुआ करता था। ये पूरा आप यहाँ पे देख सकते हो, ये गुफा जहाँ पे पांडव रहते थे। एक यहाँ पे भीम जी का पाँव भी बना हुआ है, कुंती पुत्र जो भीम थे उनका पाँव भी बना हुआ है, इतना बड़ा पाँव है वो भी आपको दिखाऊंगा। और आगे एक भीम का ये घुटना जो है वो बना हुआ है जिसमें से ऑटोमेटिक 24 घंटे पानी चलता है, वो भी दिखाऊंगा। मनमोहक दृश्य है, मैंने तो पहले देखा। आसपास अभी सर्दियों का टाइम है, इतना सारा गर्मियों का टाइम निकला और मतलब कितना भी कुछ भी हो जाए वहाँ पे पानी नहीं रुकेगा। और मैंने पीछे भी देखा कोई जल स्रोत नहीं है, कोई भी कुआं नहीं है, कुछ भी नहीं है, फिर भी पता नहीं उस जो घुटना बना हुआ है उसमें से चौबीसों घंटे पानी चलता रहता है। तो वो भी दृश्य मैं आपको दिखाऊंगा और बेहतरीन है दोस्तों। आपको ये वीडियो यात्रा बहुत अच्छी लग रही होगी तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना। आगे भी अभी जारी रहेगी वीडियो यात्रा। और आप अपने चैनल पर अब अगर पहली बार विजिट कर रहे हो दोस्तों तो अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की मैं बहुत सारी यात्राएं, रहस्यमय यात्राएं आपके लिए लेके आता रहूँगा। अब हम चलेंगे जहाँ पे भीम जी का पाँव बना हुआ है, ठीक है, आइए चलते हैं। दोस्तों अब मैं आपको दिखाऊंगा उसी टाइम की पुरानी ये जो लिपि लिखी हुई है, आप अगर इसको पढ़ने की कोशिश करोगे तो ये समझ में नहीं आएगी, ये पता नहीं किस भाषा में लिखी हुई है, ये उसी टाइम की लिखी हुई है। कुंती पुत्र यहाँ पे रहे थे और उनकी यहाँ पे ये कुछ पढ़ाई है जो उकेरी गई है, ये उसी टाइम की है और ये अलग ही भाषा में है। अब इसको जो जानता है वही पढ़ सकता है। अगर यहाँ पे दोस्तों ये नहीं आया हो तो ये जोधपुर से लगभग 20 किलोमीटर दूर अरना झरना जी, यानी कि ये झरना जी स्थान कहलाता है अरना झरना, यहाँ पे ये है। तो आप ज़रूर आओ यहाँ पे और इस स्थान का आप पूरा का पूरा अवलोकन करें। यहाँ आके आपको बहुत ही सुंदर लगेगा कि इतने प्राचीन टाइम से ये वाला स्थान अभी तक यहाँ पे मौजूद है, इसको किसी ने क्षतिग्रस्त नहीं किया।
आइए गाइज अब मैं आपको लेके चलता हूँ जहाँ पे भीम का पाँव बना हुआ है वहाँ पे अपन जाएंगे। इतना बड़ा पाँव बना हुआ है, वो भी इसी वीडियो यात्रा के अंदर अपन देखेंगे। और ये जो मेरे पीछे आप देख रहे हो ये पौधा, इसको कहते हैं थोर, है ना। इसकी कोई भी आप टहनी या कुछ भी छोटा सा हिस्सा काट के अगर सूखी रेत के अंदर आप इसको उगाएंगे तो ये उग जाएगा, है ना। ये मरुदभिद पौधा है, इसको पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। अगर इसके ऊपर ज़्यादा पानी आएगा तो ये जल जाएगा। ये बिना पानी का पौधा है जिसको थोर कहते हैं। इसके अगर चोट वोट लग जाए तो ये इसके अंदर से एक वाइट वाइट दूध आता है, तो ये बहुत ही जहरीला होता है। इसका कांटा अगर लग जाए तो इन्फेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो अब हम आगे चलेंगे जहाँ पे भीम का पाँव बना हुआ है। ये पूरा पहले जंगल वन हुआ करता था, है ना। बहुत ही वीरान जगह है। और अब आगे हम चलेंगे जहाँ पे ये भीम का पाँव बना हुआ है। आइए आपको लेके चलते हैं। ये आपको पूरा जंगल टाइप दिख रहा होगा। ये यहाँ पे ये वनवास की जगह है पांडवों की, है ना। यहाँ पे उन्होंने वो रहे थे, तपस्या की थी। और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे ये स्थानीय लोगों ने इसको थोड़ा सा पत्थरों से कवर कर रखा है। ये ये पाँव बना हुआ है, इसको आपको दिखाएंगे इसके अंदर। ये पाँव बना हुआ है पूरा, ये भीम का पाँव है। यहाँ पे स्थानीय लोग ये कहते हैं, क्योंकि ये देखो स्थानीय लोग क्या कहते हैं, अपने को भी दिख ही रहा है, इतना बड़ा पाँव किसका हो सकता है, है ना। ये देखिए पूरा इतना बड़ा पाँव, ये आगे का हिस्सा है पाँव का, वो पाँव का पिछला हिस्सा है, और ये पूरा पाँव बना हुआ है। अब ये पाँव, ये भीम जी का, अब मैं आपको लेके चलूँगा जहाँ पे भीम का ये टखना बना हुआ, उसमें से 24 घंटे पानी चलता रहता है, है ना। बहुत ही अच्छा पानी, शुद्ध पानी। मैं जाके आया हुआ हूँ, पहले हमने यहाँ पे विजिट किया, उसके बाद चलो अब हम मैं सीधा वहीं पे लेके चलता हूँ आपको। गाइज अब हम उस जगह पे आए हैं जहाँ पे भीम जी का घुटना बना हुआ है और उसमें से चौबीसों घंटे पानी चलता रहता है। और वहाँ पे एक और पाँव का निशान बना हुआ है जो यहाँ की जनश्रुतियाँ कहती है, यहाँ पे स्थानीय जो लोग रहते हैं वो उन्होंने बताया था मेरे को कि ये भीम का पाँव बना हुआ है और उन्हीं का ये घुटना बना हुआ है जिसमें से चौबीसों घंटे यहाँ पे पानी चलता रहता है। ये देखिए, ये इतना बड़ा पाँव है, ये पाँव का पिछला हिस्सा है और ये आगे वाला हिस्सा है, ये पूरा इतना बड़ा पाँव बना हुआ है। कहते हैं ये भीम का पाँव है। और ये शिवलिंग जो बनी हुई है ये उसी टाइम की शिवलिंग है, ठीक है। ये जो शिवलिंग है ये भीम के टाइम यानी कि कुंती पुत्र को उनको जो वनवास हुआ था पांडवों को, ये उसी टाइम की ये बनी हुई है सब ये शिवलिंग जो जब वो पूजा वगैरह करते थे कुंती पुत्र, तो उन्होंने ही शायद ये बनाई थी। अब यहाँ पे आओ दोस्तों, यहाँ पे ये पानी चलता रहता है पूरा। और ये जो नंदी बने हुए हैं यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको दिखाता हूँ।
ये देखिए, अब ये कहते हैं कि ये इस, मैंने खुद ने यहाँ पे विजिट करके देखा था दोस्तों, पीछे इस पहाड़ के पीछे मैं जाके खुद देख के आया हूँ, ना तो कोई जल स्रोत है, ना कोई कुआँ है, ना कोई अदर कोई आ, कोई सोर्स है, ठीक है। अब यहाँ पे ये चौबीसों घंटे पानी चलता रहता है और ये जो बना हुआ है ये भीम जी का जो है वो घुटना बना हुआ है। इसको अगर खाली कर दें तो पंद्रह मिनट के अंदर ये भर जाएगा। और इसके अंदर जो ये पानी है दूध की तरह मीठा पानी है, बिल्कुल साफ पानी है, इसको बहुत ही शुद्ध पानी है दोस्तों। और यहाँ पे मतलब चौबीसों घंटे पानी, कितनी भी गर्मी पड़ जाए, यहाँ पे देखिए ये वादियाँ आपको दिख रही होगी, यहाँ पे इतने बड़े बड़े पहाड़ है। मैंने यहाँ पे सर्च किया कि यहाँ पे कहीं पे भी ऐसा जल स्रोत नहीं है जहाँ पे ये बना हुआ है, जहाँ पे ये शिवलिंग बनी हुई है। ये सब पुराने टाइम के ये साक्ष्य हैं। और ये जो नंदी बने हुए हैं, ये वाले, यहाँ पे ये वाला जो नंदी है ये भीम जी के टाइम का और कुंती पुत्र के टाइम का, वहाँ उनको जब वनवास हुआ था उस टाइम के बने हुए। और वो जो नंदी है ये लेटेस्ट किसी ने यहाँ पे चढ़ाया है। और ये जो है बहुत ही पुराना, पीछे से खंडित हो रखा है। उन इस नंदी के पीछे पूंछ वूंछ पहले होती थी। यहाँ के स्थानीय जो राजू जी है उन्होंने हमें विजिट कराया था। और ये जो शिवलिंग है ये शिवलिंग बाद में चढ़ाया गया है, किसी ने चढ़ाया है। और ये थोड़ा नज़दीक से दिखाया जाए, ये पूरा ये घुटना बना हुआ है, ये इसके अंदर देखो ये टखना भी बना हुआ है, ये ये पूरा घुटना और ये अंदर टखना, मतलब पूरा जो ये अपने घुटने के ऊपर जो ये ढकनी होती है, ये ढकनी भी इसके अंदर बनी हुई है। इसको खाली कर दें तो पंद्रह मिनट के अंदर भर जाएगा, ठीक है। और ये पूरी आपको सीन दिख रहा होगा, ये हम लगभग धरातल से काफ़ी फीट ऊपर हैं, लगभग पचास से साठ फीट ऊपर मैं अभी धरातल से ऊपर हूँ। आपको दिखाया जा रहा होगा यहाँ से, देखिए आप कैमरे में इसको कैद कीजिए, धरातल से पचास से साठ फीट ऊंचाई पर मैं हूँ। और यहाँ पे ये भीम जी का घुटना बना हुआ और ये नंदी वगैरह, यहाँ पे चौबीसों घंटे पानी। ये स्थान जोधपुर से 20 किलोमीटर दूर अरना झरना नाम से जाना जाता है। और दोस्तों आज की वीडियो यात्रा आपको कैसी लगी, आप इस चैनल को ढेर सारा प्यार दीजिए दोस्तों। मुझे हर वीडियो यात्रा के अंदर आपका साथ चाहिएगा और आगे भी सफ़र के बहुत ही अच्छे अच्छे आपके पास वीडियो आएंगे, तो आपका साथ मेरे को बहुत ही ज़्यादा हौसला देगा। और अपने वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना, ठीक है। मिलते हैं अगली यात्रा के अंदर, तब तक के लिए इस वीडियो को ढेर सारा आप प्यार दीजिएगा। Thank you.